राहतगढ़ नगर में आगामी त्योहारों के मद्देनजर स्थानीय जनपद सभागार में शांति समिति की बैठक का आयोजन किया गया, जिसमें मुख्य रूप से जिला कलेक्टर दीपक सिंह और पुलिस अधीक्षक अतुल सिंह मौजूद रहे। इस दौरान जिला कलेक्टर दीपक सिंह ने कहा कि कोरोना संक्रमण के चलते आगामी त्योहारों में गणेश उत्सव, मुहर्रम और शासन को दिशा निर्देश और नियमों के अनुसार ही मनाया जाए, जिसमें किसी प्रकार का सार्वजनिक आयोजन नहीं किया जाए, न ही चल समारोह निकाला जाए। सभी त्यौहार शांति सद्भाव के साथ घरों में ही मनाए जाए। गणेश विसर्जन और ताजिया विसर्जन मध्यप्रदेश शासन के नियमों अनुसार किए जाएंगे। बैठक में जिला पंचायत CEO, SDM Ramesh Pandey, SDOP Raghu Prasad, तहसीलदार सहित अन्य अधिकारी और नगर के अनेक वरिष्ठ जन मौजूद रहे। राहतगढ़ सलमान कुरैशी की रिपोर्ट।
सर, किस संबंध में मीटिंग का आयोजन किया गया है क्या उसके हिसाब से?
जैसा आप लोग जानते हैं कि कोविड-19 को लेके सरकार ने जो गाइडलाइन जारी की है और उसी आधार पर सागर जिला प्रशासन के द्वारा सेक्शन 144 में आदेश जारी किया गया है। कोई भी धार्मिक कार्यक्रम सार्वजनिक स्थान पर नहीं मनाया जाएगा, किसी भी प्रकार का जुलूस नहीं निकाला जा सकता है और सार्वजनिक स्थानों में किसी प्रकार के मूर्ति, ताजिया या इस तरह के स्थापित करके कार्यक्रम नहीं हो सकते हैं। इसी परिप्रेक्ष्य में आज जिला प्रशासन और पुलिस विभाग के द्वारा संयुक्त रूप से यहाँ राहतगढ़ में बैठक ली गई है। इसमें हमने शहर के जो प्रमुख लोग हैं, ताजिया आयोजन समितियाँ या गणेश पर्व पर जो आयोजन समिति रहती हैं, उनके सभी प्रतिनिधियों से हमने चर्चा की है और सभी लोगों ने इस बात पर सहमति व्यक्त की है कि कोविड-19 को लेके जो गवर्नमेंट की गाइडलाइन है, जो सेक्शन 144 का ऑर्डर है, उसका हम पालन करेंगे। इस बार गणेश प्रतिमाएं छोटी घरों में ही स्थापित होंगी। इसी प्रकार से ताजिया भी छोटे बनेंगे, घरों में ही स्थापित होंगे। किसी भी प्रकार के जुलूस या सवारी नहीं निकाली जाएगी। सार्वजनिक स्थानों पर कोई गणेश पंडाल नहीं स्थापित होंगे। विसर्जन के लिए नगर पालिका के द्वारा वाहन व्यवस्था की जाएगी। उनके द्वारा मूर्तियाँ या मुहर्रम के समय ताजिए इकट्ठे किए जाएंगे और जो विसर्जन स्थल होगा वहाँ पर धार्मिक परंपराओं का पालन करते हुए विसर्जन होगा। हमने ये भी तय किया है कि जो आयोजन विभिन्न समितियाँ हैं वो नगर पालिका और प्रशासन के साथ सहयोग करेंगे और मूर्तियों को इकट्ठा करते समय या ताजियों को इकट्ठा करते समय या उनके विसर्जन के समय शहर के गणमान्य नागरिक भी उपस्थित रहेंगे और जो धार्मिक विधि विधान है उसके अनुरूप ही उनके विसर्जन की कार्रवाई की जाएगी।
हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा चैनल SW24 news. हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।